So hello friends, my name is Rishi and you are watching Science Kingdom. अगर मैंने आपसे कहा कि हमारे solar system में एक नहीं बल्कि दो तारे हैं, यानी कि हमारी solar system binary star system है, ये मेरा नहीं बल्कि nemesis hypothesis का कहना है। आखिर क्या है nemesis hypothesis? हमारी धरती पे समय-समय पर जीवन तबाह करने वाले जो प्रलय आए थे, क्या उसके लिए कोई जिम्मेदार है? क्या हम अभी भी solar system के बहुत हिस्सों से अनजान है? तो आज के वीडियो में हम इन सब के बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. इन सब को समझने से पहले आपको mass extinction, red dwarf, brown dwarf और oort cloud के बारे में जानना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं mass extinction के बारे में। ये एक विशेष प्रकार की घटना होती है जिसमें एक छोटे से काल में बहुत सी जातियां विलुप्त हो जाती है। ये कॉमेट या एस्टेरॉयड के पृथ्वी पर टकराने से भी होती है और इसका जग प्रसिद्ध उदाहरण है डायनासोर्स का अंत। ज्यादातर वैज्ञानिक ये मानते हैं कि 66 मिलियन ईयर्स पहले 10 से 15 किलोमीटर चौड़ा कॉमेट या फिर एस्टेरॉयड के टकराने से डायनासोर्स का अंत हुआ था। अब बारी आती है रेड ड्वार्फ और ब्राउन ड्वार्फ की। रेड ड्वार्फ्स ये सबसे छोटे और ठंडे तारे होते हैं। हमारी आकाशगंगा में इनकी मात्रा सबसे ज्यादा है। तो ब्राउन ड्वार्फ ये एक ऐसी खगोलीय पिंड है जिसका वस्तुमान सबसे ज्यादा वस्तुमान वाले वायु ग्रह से ज्यादा और रेड ड्वार्फ से कम होता है। इन्हें फेल्ड stars भी कहा जाता है। और अब बात करते हैं oort cloud की। oort cloud ये एक थ्योरेटिकल ऑब्जेक्ट है। ये ऐसी बॉडीज का घर है। ये oort cloud हमारे सौरमंडल के बाहरी कड़े पर है। इसमें 2 ट्रिलियन खगोलीय पिंड हो सकते हैं। इसका दायरा 0.03 लाइट ईयर से 3.2 लाइट ईयर्स तक है। अब बात करते हैं nemesis hypothesis के बारे में। सन उन्नीस सौ चौरासी में डेविड राउप और जैक सेपकोस्की ने एक पेपर पब्लिश किया जिसमें उन्होंने पिछले 250 मिलियन ईयर्स तक के mass extinction के बारे में लिखा था। उनके मुताबिक ये mass extinction नियत काल से अपने आप को दोहराते हैं और वो नियत काल है 26 मिलियन ईयर्स। पिछले 250 मिलियन ईयर्स में 12 मास एक्सटिंक्शंस हो चुके हैं। उन दोनों को लगता था कि ये regular mass extinctions outer space के किसी चीज से हो सकता है, परंतु वो उसका ठोस कारण नहीं दे पाए। फिर 2010 में मेलोट और बेम्बेज ये दो वैज्ञानिकों ने पिछले 500 मिलियन ईयर्स के mass extinction को ध्यान में रखे उसकी नियतकालिकता 27 मिलियन ईयर्स बताई और इनका भी ऐसा ही मानना था कि कोई आउटर स्पेस की चीज के कारण ही ये हो रहा है।
और इन दोनों घटनाओं से शुरुआत हुई nemesis hypothesis की। वैज्ञानिकों का ऐसा मानना है कि nemesis ये एक रेड ड्वार्फ या फिर एक ब्राउन ड्वार्फ तारा है और ये oort cloud के बाहरी हिस्से में है। ये हमारे सूरज का अनडिटेक्टेड कंपेनियन स्टार भी है, जिसकी ऑर्बिट बहुत ज़्यादा इलिप्टिकल है और इसकी हमारे सन से दूरी लगभग 1.5 लाइट ईयर्स है। कैलकुलेशंस ये बताती है कि किसी नियर बाय स्टार के कारण nemesis की ऑर्बिट इरेगुलर है। आपके माइंड में सवाल आया होगा कि ये एक हमारी solar system का तारा होकर भी हमें क्यों दिखाई नहीं देता? तो इसका जवाब है इसकी साइज़। यह हमारे सूरज से बेहद छोटा है और इसके कारण हमें ये नज़र नहीं आता और इसके स्ट्रॉन्ग ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण इसका प्रभाव oort cloud के अन्य खगोलीय पिंड पर भी पड़ता है और इसके कारण ही कॉमेट्स और एस्टेरॉयड की हमारे पृथ्वी से टक्कर होती है और mass extinction होता है। वैज्ञानिकों का ऐसा मानना है कि 14 नवंबर 2003 को डिस्कवर हुए सेडना इस खगोलीय पिंड की लोकेशन हमारी एक्सपेक्टेशन से अलग है और इसकी वजह nemesis हो सकता है। उसके कारण ही सेडना का हमसे मिनिमम डिस्टेंस 76 AU है तो मैक्सिमम डिस्टेंस 937 AU है और हमने अभी तक nemesis को डिटेक्ट नहीं किया। नॉर्मली रेड ड्वार्फ stars ठंडे होते हैं और इंफ्रारेड लाइट में चमकते हैं, परंतु इंफ्रारेड एस्ट्रोनॉमिकल सर्वे यानी कि आईआरएस 1980 में इसे डिटेक्ट नहीं कर पाया। यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया ल्यूस्चर ऑब्जर्वेटरी 1986 में इसे डिटेक्ट नहीं कर पाया। फिर उन्नीस सौ सत्तानवे से 2001 तक टू मास एस्ट्रोनॉमिकल सर्वे भी इसे डिटेक्ट नहीं कर पाया। पर जब वाइज यानी कि wide field infrared survey explorer भी इसे ढूँढने में नाकाम रहा तो nemesis तारे के असली होने पर ही प्रश्न चिन्ह खड़ा हुआ, क्योंकि वाइज ने 1800 से भी ज्यादा ब्राउन ड्वार्फ ढूंढे थे, पर उनमें से कौन सा भी ब्राउन ड्वार्फ nemesis जितना क्लोज नहीं था। और फिर 2011 में हमें यह पता चला कि mass extinction की पीरियोडिसिटी और nemesis तारे की इरेगुलर ऑर्बिट में कोई तालमेल नहीं है। और nasa ने कहा कि हाल ही के स्टडीज से यह पता चला है कि पृथ्वी पर mass extinction नियत काल से नहीं होते और उसी के कारण nemesis hypothesis की आवश्यकता नहीं रही। अब शायद ही कहीं nemesis hypothesis की चर्चा होती है। पर हमारे solar system का आउटर एज काफी रहस्यमय है। यहाँ कुछ अनसुलझे रहस्य है और यहाँ का बहुत हिस्सा हमने अभी एक्सप्लोर भी नहीं किया। इन रहस्यों को सुलझाने के लिए nemesis hypothesis ये अकेला hypothesis नहीं है। इसके अलावा planet nine, planet X, planet Tyche इन जैसे काफी hypothesis है। इन सब की चर्चा हम आगे आने वाले वीडियोस में जरूर करेंगे। तो आपकी क्या राय है nemesis hypothesis के बारे में, वो कमेंट में जरूर लिखें। अगर आपको ऐसे ही interesting facts and interesting knowledge पसंद है तो science किंगडम इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। Thank you.